जो अंत और प्रारंग है, हर युग का वो आरंग है रम्हान जिसमें है रचान संसार जिसमें है बसान ये कथा देवति नंद की आप जो अपने घर में माल पुआ कमा के बनाते हो बताओ अपने खाते हैं कि गहर जब आप दीजे अपने खाते हैं कि गहर और जब मर जाते तो चिता में आग अपने लगाते हैं कि गहर अपना अपना कहते कहते सब कुछ मेरा लूट लिया खूब यहां अपने पन की रीत निवाई अपनों ने यही संसार है इस संसार में कोई किसी का नहीं है इस संसार में अगर कोई किसी का है तो वो सिर्फ परमात्मा है मेरे प्यारे परमात्मा है उसी से रिष्टा जोड़ लो तर जाओगे तर जाओगे आपने एक बात कहते हुए सब को सुना होगा मुझे फलाने व्यक्ति से ये आसा नहीं थी फलाने व्यक्ति ने ये कर दिया मुझे उमीद नहीं थी उससे ये आस नहीं थी उसने मुझे दुख दिया उसने ऐसी आस नहीं थी उसने दुख नहीं दिया तुने तुझको दुख दिया है तुने आसा ही क्यों रखी थी इस दुनिया में कोई किसी को दुख नहीं देता है अगर कोई किसी को दुख देता है तो वो तुमारी आसा है जो तुम किसी से उम्मीद करते हो आस करते हो वो तुमें दुख देती है इसलिए तुमारे संतों ने कहा था आसा एक राम जी से दूजी आसा छोड़ दे नाता एक राम जी से दूजा नाता सुख दुख हानी लाव सब मिल सईये जाई वेदे राखे राम ताई वेदे क्या वोलना पड़ेगा जोर से वोलना पड़ेगा कल यूग है मेरे प्यारे इस कलिकाल में सब तरस्त है मस्त वों हैं जो राम की हो गए तरस्त वों हैं जो मया की हो गए वेश्व शान्ती सेवा चेरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकी नंदन जी महाराज फेस्बुक पर पुझे महाराज जी के अधकारिक पेश को लाइक करने के लिए देवकी नंदन ठाकुर जी सर्च करें ट्वीटर वर पुझे महाराज जी को dn-thakur-g फालो करें झालो करें